Welcome दोस्तों, मेरे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज बात करने वाले हैं, यहाँ देख सकते हो हमारा कंप्रेसर का टर्मिनल है और टर्मिनल में जो हमारा वायर है वो जल जाता है और बार बार जल जाता है, क्योंकि अगर आप ट्रबल शूटिंग में हैं तो ज़रूर देखे होंगे कि जो आपका कंप्रेसर का जो टर्मिनल है वो जल जाता है। तो क्यों जलता है और कैसे फिक्स करते हैं पूरा जानेंगे इस वीडियो में, लास्ट तक देखें। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और यहाँ देख सकते हो जो हमारा कॉमन का वायर है, यानी जो सी लिखा होता है, वो हमारा वायर जल गया है, क्योंकि कंप्रेसर में ज़्यादातर कॉमन का वायर ही जलता है, यानी न्यूट्रल का, क्योंकि जो हमारा कंप्रेसर है न्यूट्रल से ही ज़्यादा पावर लेता है, क्योंकि न्यूट्रल को ही ज़्यादा लोड रहता है। इसके लिए हमारा कंप्रेसर कॉमन वायर ही ज़्यादातर आप देखे होंगे तो वही जलता है। और इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करते हैं और कैसे फिक्स करें कि ये प्रॉब्लम बार बार ना आए, तो पूरा जानेंगे इस वीडियो में। और देखते रहिए, चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, भाई को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जो मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो तरीका बताऊंगा आज तक किसी ने नहीं बताया होगा, या तो बताया होगा तो आपने देखा नहीं होगा। तो यहाँ देख सकते हो हमारा जो कॉमन का पिन है वो बिल्कुल बिल्कुल ख़राब हो गया है। देख सकते हैं किस तरह से पूरा ख़राब हो गया है, ये पूरा जल गया है। और सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ देख सकते हैं हमारा जो कॉमन का वायर है वो जल गया है और इसको कैसे फिक्स करेंगे वो भी आपको बताएंगे। यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड, जो हमारा कॉमन का वायर जल गया था, लेकिन जो हमारा स्टार्टिंग है और रनिंग का जो वायर है वो नहीं जला है, सिर्फ हमारा कॉमन का वायर जला है। तो कॉमन का वायर क्यों जलता है? क्योंकि जो हमारा कंप्रेसर है कॉमन के वायर से ही चलता है, लोड ज़्यादा रहता है, क्योंकि स्टार्टिंग का काम है स्टार्ट करके और रनिंग से और कॉमन से दोनों वायर से हमारा कंप्रेसर चलता रहता है। तो यहाँ पे हमारा कंप्रेसर का वायर जलता क्यों है फ्रेंड? क्या होता है, जो हमारा क्लिप होता है अगर आपने उसको अच्छे से प्रॉपर से लगाया नहीं और ढीला रखा है तो जो आपका जो क्लिप है वो जल जाएगा, यानी 10 दिन भी नहीं चलेगा और आपका जो क्लिप है वो वापस जल जाएगा और आपका जो मशीन है वो ट्रिप हो जाएगा। क्योंकि वो जब वायर जलता है तो नीचे गिर जाता है और नीचे गिरने से यहाँ पे या तो रनिंग में या तो स्टार्टिंग में टच होके आपका जो MCB है या RCCB है वो ट्रिप हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं वो पूरा जानेंगे इस वीडियो में।
इस वीडियो में प्रैक्टिकल में जानेंगे कि जो हमारा कॉमन का जो वायर होता है वो जलता है तो उसको कैसे फिक्स करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड हमने क्या किया है, जो कॉमन का वायर है उसको निकाल लिया है और पहले क्या करेंगे, इसके अंदर क्लिप लगाएंगे। तो क्लिप लगाने का जो तरीका होता है वो बहुत ही अच्छे से लगाएँ क्लिप को और पूरा प्रॉपर देख लें कि जो हमारा वायर है वो कहीं बाहर तो नहीं निकल गया है, क्योंकि अगर बाहर निकल जाएगा तो आपका दूसरा टर्मिनल पर टच होएगा तो भी आपका जो MCB है वहाँ पे ट्रिप हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान दें और कभी भी आप एक वायर लगाने जा रहे हैं तो बाकी की भी दो वायर ज़रूर चेक कर लें ताकि कोई वायर में प्रॉब्लम तो नहीं है। और उसके बाद से आपको करना क्या होता है कि जो हमारा रनिंग स्टार्टिंग जो कॉमन है, तीनों को लगाने के बाद आपको एक बार अच्छे से खींच के देखना है कि जो हमारा क्लिप है कहीं ढीला तो नहीं है, क्योंकि ढीला नहीं रखना है। अगर आप ढीला रखोगे तो आपका जो क्लिप है वो आगे जाके फिर से जल जाएगा और आपका जो मशीन है वो बंद हो जाएगा। तो कभी भी फ्रेंड जो आप क्लिप लगाएंगे तो उसको 2 से 3 बार अच्छे से टाइट करके और जो भी है आप इसको पकड़ के चेक कर लें जो कि हमारा क्लिप है वो प्रॉपर फिक्स है कि नहीं, क्योंकि अगर फिक्स नहीं रहेगा तो आपका जो कंप्रेसर है जब लोड आने के बाद क्लिप धीरे धीरे जलते जाएगा और आपका मशीन यानी जो कंप्रेसर है वो बंद हो जाएगा और आपका मशीन कूलिंग करना बंद हो जाएगा। तो ये चीज़ का आपको ध्यान देना है। कंप्रेसर का क्लिप कभी भी लगाएं यानी टर्मिनल जब भी लगाएं तो उसको आप अच्छे से लगाएं, क्योंकि अगर आप टर्मिनल मेन होता है, अगर टर्मिनल आप क्लिप अच्छे से नहीं लगाओगे तो आपका जो कंप्रेसर है वो रनिंग नहीं करेगा और आपका मशीन कूलिंग करना बंद कर देगा। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो कॉमन का वायर है वो जल गया था और अभी हम इसको फिक्स करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से फिक्स करते हैं। यहाँ देख सकते हो हमारा स्टार्टिंग का जो वायर है वो बिल्कुल सही है और नीचे रनिंग का भी जो वायर है वो भी सही है, यानी जो हमारा ब्लू वाला है वो स्टार्टिंग है और रेड वाला जो वायर है हमारा रनिंग है। तो और ब्लैक वाला जो वायर था वो हमारा कॉमन है। तो हमारा जो यहाँ पे कॉमन वायर जो है वो जल गया था। तो जो हमारा कॉमन वायर है फ्रेंड वो जल गया था, तो अभी उसको हम सही करेंगे। तो पहले करना क्या होता है, जितना भी आपको क्लिप पे यानी जो हमारा टर्मिनल का जो क्लिप पिन होता है, पॉइंट होता है, उसके अंदर रस्ट आ जाते हैं, जंग आ जाते हैं, क्योंकि जब हमारा क्लिप जल जाता है तो उसके अंदर रस्ट आ जाता है। तो उस रस्ट को निकालने के लिए आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, एक पॉलिश पेपर लेना है, या तो अगर आपके पास फाइल है यानी रेती है, छोटी सी रेती है, तो उसके अंदर स्क्रैच करना है, यानी जो भी पुराना रस्ट है उसको निकालना है। क्योंकि अगर आप रस्ट को निकालोगे नहीं तो फिर आपका जो क्लिप है वो अच्छे से बैठेगा नहीं उसके अंदर और अच्छे से कंप्रेसर रनिंग नहीं करेगा, चलेगा नहीं, क्योंकि स्पार्क होएगा। तो आपको कभी भी नया क्लिप लगाने के समय आपका जो क्लिप का टर्मिनल है उसको अच्छे से घसाई करना है, पॉलिश पेपर से यूज करना है और उसको अच्छे से पॉलिश करना है, जिससे कि हमारा जो टर्मिनल का जो क्लिप है वो अच्छे से सफाई हो जाए और जो हम क्लिप अभी लगाने जा रहे हैं वो अच्छे से उसके अंदर बैठे, ताकि जो भी हमारा फ्यूचर में कुछ प्रॉब्लम ना होए। और बाकी का जो क्लिप है दोनों उसको भी चेक कर लें कि जो हमारा दोनों क्लिपें हैं वो प्रॉपर फिक्स हैं कि नहीं, उनको वो ज़रूरत तो नहीं है। तो अभी हमने यहाँ पे देख सकते हो पॉलिश पेपर ले लिया है और बिल्कुल ईजी है, एक छोटा सा पॉलिश पेपर आपके पास रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप ट्रबल शूटिंग में काम कर रहे हो तो ये सब चीज़ें रखनी चाहिए। और लाइक करें वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें चैनल को, अपने दोस्त लोग को भी शेयर करें। तो देख सकते हो हमने तीनों क्लिपों को निकाल दिया है और तीनों को अच्छे से यहाँ पे पॉलिश करेंगे, क्योंकि हमने एक ख़राब था लेकिन हम तीनों को भी सही करेंगे कि फ्यूचर में अगर सेकंड टाइम हमको ये कंप्लेन दोबारा ना आए। तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना है, अगर एक क्लिप जलता है तो बाकी दो भी चेक कर लेना है और उसको अच्छे से पॉलिश करके, और जो भी कचरा है अंदर देख सकते हो यहाँ पे बहुत डस्ट आ गया है, तो इसको निकालेंगे। तो आप जब पॉलिश करने जाओगे, पॉलिश करोगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना कचरा है। ऐसा आपको दिख नहीं रहा होगा, तो जब आप इसको थोड़ा सफाई कर दोगे और इसको निकालने के बाद अगर आपके पास ग्रीस है तो बहुत अच्छी बात है, तो इसके अंदर ग्रीस लगा देंगे और ग्रीस लगाने के बाद क्लिप लगा देंगे तो आपका जो मशीन है यानी कंप्रेसर है बिल्कुल 100% वर्क करेगा और कभी भी प्रॉब्लम नहीं होएगा और आपका जो क्लिप है वो जलेगा नहीं। तो कभी भी फ्रेंड अगर आपका क्लिप जब जलता है तो इस ट्रिक को ज़रूर यूज करें। और यहाँ पे अभी हम इसको पॉलिश मारेंगे, फिर अच्छे से सफाई करेंगे कपड़े से और उसके बाद से यहाँ पे ग्रीस लगा के वापस से जो नया क्लिप हमने लगाया है वो क्लिप लगा देंगे। तो फ्रेंड मेरे को लगता है कि आपको वीडियो अच्छे से लगा होगा और समझ में भी आया होगा कि क्लिप को कैसे रिपेयरिंग करते हैं, कैसे फिक्स करते हैं। और चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें वीडियो को और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें अगर नए सब्सक्राइबर हैं तो, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, क्योंकि इस चैनल पे।